जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर एट, जुपिटर कंपनी की निम्न सूचनाओं से विनियोजित पूंजी पर प्रत्यय यानी Return on capital employed की गणना कीजिए। यह क्वेश्चन नंबर एट है। इससे पहले की सेवन तक की जो क्वेश्चंस हैं, सेवन तक की जो प्रॉब्लम है, उनका solution part one, part two ratio analysis यानी अनुपात विश्लेषण के नाम से ऑलरेडी डला हुआ है और उसका हम लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे देंगे और आप उसको सबसे पहले देखिएगा। और कुछ महत्वपूर्ण फार्मूले भी लिखे गए हैं उनको। वैसे मैं प्रश्न को सॉल्व करते समय ही फार्मूलों को जिक्र करता चल रहा हूँ। हिंदी और अंग्रेजी बाकायदे सुनते रहिए, समझते रहिए। जो प्रश्न यहाँ पर हिंदी में लिखे हों उनकी मीनिंग आपको इंग्लिश में भी आनी चाहिए। यदि आप इसकी इंग्लिश भी जानते होंगे तो फार्मूलों का समझना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो आइए समझते हैं क्वेश्चन नंबर एट। एट और नाइन हम दो प्रकार की प्रॉब्लम को इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। यह इंफॉर्मेशन है क्वेश्चन के मुताबिक Return on capital employed यानी कि पूंजी पर जो विनियोजित पूंजी होती है उस पर प्रत्यय यानी उसकी कमाई का रेट क्या है, पूंजी पर कमाई का रेट। तो यहाँ पर बिक्री की राशि यानी कि सेल दिया हुआ है, प्रॉफिट दिया हुआ है और कैपिटल एम्प्लॉयड दिया हुआ है। आइए समझते हैं इसका फॉर्मूला आखिर है क्या। तो सबसे पहले देखेंगे स्क्रीन पर, यहाँ हमने बनाया हुआ है, काफ़ी मेहनत की गई है इस पर। Return on capital employed equal to यानी विनियोज विनियोजित पूंजी पर प्रत्यय। फॉर्मूला है net profit into hundred upon capital employed. तो क्वेश्चन में जो गिवन है वो सेल दिया है यानी विक्रय दिया गया है। प्रॉफिट और capital employed, profit and capital employed जिसे हम विनियोजित पूंजी कहते हैं। फॉर्मूले के मुताबिक नेट प्रॉफिट को सौ से गुणा करेंगे और कैपिटल एम्प्लॉयड से भाग करेंगे तो नेट प्रॉफिट कितना है, तीन लाख रुपए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा। और कैपिटल एम्प्लॉयड है दस लाख रुपए, तो यहाँ पर होगा तीन लाख गुणा सौ बटे दस लाख बराबर हो गया तीस परसेंट। अब देखते हैं दूसरा भाग, यहाँ लिखा हुआ है शुद्ध विक्रय यानी नेट सेल।
टोटल एसेट्स यानी कुल संपत्तियां, विक्रय पर शुद्ध लाभ यानी कि नेट प्रॉफिट ऑन सेल, इसका परसेंट है छः परसेंट। इसका मतलब है इस सेल का छः परसेंट नेट प्रॉफिट होगा। कुल संपत्तियों पर विक्रय यानी कि एसेट्स टर्नओवर है, अर्थात इस सेल को पाँच से भाग कर देंगे तो नेट एसेट्स का पता चल जाएगा। तो आइए देखते हैं, यहाँ पर चार इन्फॉर्मेशन गिवन है जिसमें एक अननोन है। तो इसकी इन्फॉर्मेशन जब लिखेंगे सबसे पहले आप सॉल्यूशन करते समय ऐसा ही लिखिए जो चीज़ें दे रखा हो क्वेश्चन में। हालांकि पॉइंट नंबर टू ये है क्योंकि ये सेकंड है और ये हमने थर्ड पढ़ लिया, तो पहले सेकंड को पढ़ लेते हैं। शुद्ध विक्रय अज्ञात है यानी जो टोटल सेल है वह अननोन है, तो यानी sale equal to question mark. उसके बाद है टोटल एसेट्स सात लाख, टोटल एसेट्स यानी शुद्ध संपत्तियां, कुल संपत्तियां सात लाख है। विक्रय पर शुद्ध लाभ का प्रतिशत, इसका मतलब हुआ नेट प्रॉफिट का अगर बीस परसेंट नेट प्रॉफिट जानना हो तो हम सेल का बीस परसेंट काटेंगे तो नेट प्रॉफिट का पता चल जाएगा। फिलहाल सेल यहाँ पे अननोन है यानी पता नहीं है। यहाँ पर लिखा है ग्रॉस प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट पच्चीस परसेंट है सेल का, यानी सेल का पच्चीस परसेंट काटेंगे तो सात लाख रुपया आएगा जो कि सकल लाभ यानी ग्रॉस प्रॉफिट होगा। कुल संपत्तियों का विक्रय पर अनुपात, इसका मतलब होता है यह अननोन वैल्यू है, कुल संपत्तियां कितनी हैं मालूम नहीं है, उसका अनुपात कितना है यह भी पता नहीं है। लेकिन हमें क्या निकालना, हमें निकालना है Return on capital employed, इस बात को नहीं भूलना है। इन्फॉर्मेशन हमने वो सब लिख लिया है जो क्वेश्चन के मुताबिक गिवन है। सेल नहीं मालूम है, टोटल एसेट सात लाख का दिया है यानी कुल संपत्तियां, नेट प्रॉफिट का परसेंटेज बीस परसेंट है जो यहाँ लिखा हुआ है, ग्रॉस प्रॉफिट का परसेंटेज सेल पर पच्चीस परसेंट है जो कि यहाँ लिखा है और ये सात लाख रुपए है। तो हमें इस फार्मूले को एक्टिवेट करने के लिए यानी जानने के लिए, सक्रिय करने के लिए नेट प्रॉफिट का और कैपिटल एम्प्लॉयड का होना ज़रूरी है। तो नेट प्रॉफिट के लिए हमारे पास यहाँ पर प्रॉफिट का परसेंट दिया बीस और वह भी दिया सेल के ऊपर। सेल कहाँ से आएगा, सेल आएगा यहाँ से। सकल लाभ के परसेंट जो है विक्रय का पच्चीस परसेंट सात लाख रुपया होगा, तो आखिर वह विक्रय कितना होगा। तो हम ग्रॉस प्रॉफिट के रे रेशो का फार्मूला पुट करेंगे। तो यहाँ देखिए gross profit ratio equal to होता है ग्रॉस प्रॉफिट गुणा सौ बटे नेट सेल। अब इसकी वैल्यू रखो, ग्रॉस प्रॉफिट है पच्चीस परसेंट बराबर, ग्रॉस प्रॉफिट का अमाउंट है सात लाख गुणा सौ फॉर्मूले में है। नेट सेल हमें पता लगाना ये न मालूम नहीं है, तो अब ये हमने इतनी चीज़ हमें पता है। अब हमें नेट सेल चाहिए तो नेट सेल को यहाँ रखेंगे और इस पच्चीस को यहाँ रखेंगे, तो इस प्रकार से सात लाख गुणा सौ बटे पच्चीस होगा। इसको काटेंगे, पच्चीस चौके सौ, चार आया, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस लाख का टोटल इस वक्त नेट सेल का हमें पता लग चुका है। अब हमें और क्या पता लगाना है, हमें पता लगाना है नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है सेल का बीस परसेंट। यहाँ क्वेश्चन में लिखा है कि शुद्ध लाभ जो है विक्रय पर बीस परसेंट है, तो इसका मतलब विक्रय तो हमने पता लगा लिया है अट्ठाईस लाख का है, उसका हम ट्वेंटी परसेंट काटेंगे, अट्ठाईस लाख गुणा बीस बटे सौ बराबर पाँच लाख साठ हज़ार रुपये। यह पाँच लाख साठ हज़ार नेट प्रॉफिट है। अब हमें ज़रूरत है कैपिटल एम्प्लॉयड की, तो total assets equal to total liabilities होता है। जब बैलेंस शीट बनाते हैं तो एक तरफ एसेट्स होता है, एक तरफ लाइबिलिटी होती है, तो टोटल लाइबिलिटी टोटल एसेट दोनों आपस में एक दूसरे के बराबर होते हैं। तो कैपिटल एम्प्लॉयड होता है टोटल एसेट्स में से बाहरी लाइबिलिटीज यानी जो करंट लाइबिलिटीज होती हैं उनको निकाल दीजिए तो हमें पता चल जाएगा। तो क्वेश्चन के मुताबिक हमारे पास टोटल एसेट्स तो दे रखा है, कितना रुपया दे रखा है, सात लाख रुपए यहाँ पर दिया हुआ है। टोटल एसेट सात लाख है, लेकिन लाइबिलिटीज का यहीं कहीं जिक्र नहीं है। तो हम टोटल लाइबिलिटीज यहाँ पर एक्सटर्नल में कुछ नहीं है, तो हम सात लाख में से जीरो घटाएंगे तो सात लाख आएगा। इसका मतलब कैपिटल एम्प्लॉयड सात लाख रुपया ही होगा। अब Return on capital employed को एक्टिवेट करेंगे तो नेट प्रॉफिट गुणा सौ बटे कैपिटल एम्प्लॉयड यानी नेट प्रॉफिट पाँच लाख साठ हज़ार आया, तो पाँच लाख साठ हज़ार गुणा सौ बटे सात लाख, सात अट्ठे छप्पन, जीरो जीरो खत्म हो गए, आठ अस्सी हो गया, अस्सी परसेंट आ गया। इसका मतलब है कि Return on capital employed की वैल्यू अस्सी परसेंट हो चुकी है। ये हो गया सेकेंड पॉइंट। अब थर्ड पॉइंट पे आते हैं। अब शुद्ध विक्रय यहाँ लिखा हुआ है, ध्यान से देखेंगे सवाल को उतना ही अच्छी तरह पढ़िए, इसकी अंग्रेजी भी आपको मालूम होनी चाहिए। शुद्ध विक्रय नेट सेल है पाँच लाख पचास हज़ार का, टोटल एसेट्स है अज्ञात, पता नहीं है। विक्रय पर शुद्ध लाभ छः परसेंट है, कुल संपत्तियों पर विक्रय पाँच गुना है। हमें ये नहीं मालूम कुल संपत्तियां है कितनी, क्योंकि वो अज्ञात है। अब हमारे पास एक दो तीन चार, चार इन्फॉर्मेशन में तीन इन्फॉर्मेशन तो पता है, एक इन्फॉर्मेशन पता नहीं है। अब हम इन्फॉर्मेशन को पुट करते हैं और देखते हैं कि आखिर इसमें जानकारी हमारे पास किन किन चीज़ों की गिवन है।
तो क्वेश्चन के मुताबिक गिवन है सेल साढ़े पाँच लाख का, टोटल एसेट्स नील है, नेट प्रॉफिट ऑन सेल छः परसेंट है, यानी विक्रय पर परसेंट ग्रॉस नेट प्रॉफिट का छः परसेंट है। टोटल एसेट्स टू टर्नओवर पाँच गुना है, फाइव टाइम्स है, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है। टोटल एसेट्स ऑन सेल यानी टोटल एसेट टर्नओवर, सेल जो है वह कुल संपत्तियों का पाँच गुना है, यानी ये साढ़े पाँच लाख जो है अगर हम इसको पाँच से भाग करते हैं तो हमें टोटल एसेट्स का पता चल जाता है। तो सवाल को सॉल्व करते समय ध्यान रखेंगे, हर पहलू को बहुत अच्छी तरह से समझेंगे। मोस्ट इम्पोर्टेंट है हम इन सभी चीज़ों के बारे में हमें पता हो, हमें इनके बारे में जानकारी हिंदी और अंग्रेजी दोनों में होनी बहुत ज़रूरी है। नेट प्रॉफिट की वैल्यू यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा है नेट प्रॉफिट है कितना, विक्रय पर शुद्ध लाभ छः परसेंट है, विक्रय है साढ़े पाँच लाख, इसका मतलब है साढ़े पाँच लाख का छः परसेंट अगर हम काटेंगे तो नेट प्रॉफिट मिलेगा। तो हम यहाँ पर नेट प्रॉफिट जानने के लिए साढ़े पाँच लाख का छः परसेंट काटेंगे, छः बटे सौ, तो ये थर्टी थ्री थाउजेंड यानी तैंतीस हज़ार प्राप्त होगा। इसके बाद टोटल एसेट्स टर्नओवर यहाँ फाइव टाइम्स का दिया गया है यहाँ पर, तो टोटल एसेट्स टर्नओवर इसका मतलब होता है sale upon total assets. Total asset turnover equal to total sale upon total assets. जो वैल्यूज दी हुई हैं उनको रखिए, जो अननोन है वो निकल जाएंगी। तो total asset turnover five times दिया हुआ है, पाँच यहाँ रखिए बराबर टोटल सेल है साढ़े पाँच लाख यहाँ रखिए, अपॉन में टोटल एसेट्स डाल दीजिए। जब टोटल एसेट्स हमें चाहिए क्योंकि ये नहीं मालूम, तो टोटल एसेट्स इक्वल टू जब करेंगे तो ये पाँच उठ के यहाँ चला जाएगा और ये टोटल एसेट्स यहाँ चला आएगा। तो साढ़े पाँच लाख बटे पाँच होगा, तो ये पाँच कम पाँच, पाँच कम पाँच, एक लाख दस हज़ार आएगा। इसका मतलब हमारी जो टोटल एसेट्स है वह एक लाख दस हज़ार है। क्योंकि इसमें करंट लाइबिलिटी नहीं है तो capital employed total assets minus liabilities होता है, तो लाइबिलिटीज तो बुक में दी नहीं है, तो एक लाख दस हज़ार, देखो यहाँ पे जीरो फालतू लगा है, एक लाख दस हज़ार माइनस नील, तो एक लाख दस हज़ार ही कैपिटल एम्प्लॉयड होगा। अब जब हम कैपिटल एम्प्लॉयड यही होगा तो हमने तैंतीस हज़ार का जो नेट प्रॉफिट निकाला है Return on capital employed के लिए तैंतीस हज़ार गुणा सौ बटे एक लाख दस हज़ार, वही फार्मूला कैपिटल एम्प्लॉयड रिटर्न वाला लगाएंगे तो तीस परसेंट आ जाएगा। इसका मतलब है क्वेश्चन नंबर वन का आंसर तीस परसेंट आया था। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, इसका पार्ट आठवां क्वेश्चन है, आठवें का पहले भाग का आंसर तीस परसेंट।
दूसरे भाग का जो आंसर है अस्सी परसेंट और तीसरे भाग का आंसर तीस परसेंट। यहाँ पर मिलाएंगे, पहला तीस परसेंट, दूसरा अस्सी परसेंट और तीसरा भी तीस परसेंट। तो ये सवाल क्वेश्चन नंबर एट हो गया पूरी तरह से कंप्लीट। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन आपकी स्क्रीन पर मौजूद है, आप ध्यान से देखेंगे प्रश्न को। धूलिया लिमिटेड के निम्न लेखा अवशेषों से स्कंध आवर्त अनुपात यानी Stock Turn over Ratio, कुल पूंजी पर आवर्त अनुपात यानी कि टोटल Capital Turn over, स्थायी संपत्ति पर आवर्त अनुपात यानी fix assets turnover, working capital यानी कार्यशील पूंजी अनुपात के लिए Working Capital Turn over बोला जाएगा। इसको हिंदी में और अंग्रेजी में आपको पता होना चाहिए। कुल विक्रय यानी टोटल सेल, विक्रय की लागत दो लाख पाँच हज़ार, संचालन व्यय यानी ऑपरेटिंग एक्सपेंसेज सत्तानवे हज़ार पाँच सौ, गैर संचालन एक्सपेंसेज है यानी कि नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेज दो हज़ार। अगर आपको इसकी अंग्रेजी नहीं पता है तो मैं लिख, जो मैं बोल रहा हूँ जुबान से, आप उसका अनुसरण करेंगे और फिर अपनी कॉपी में लिख लेंगे। लिखने के बाद आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इनका नाम भी इंग्लिश में याद हो जाएगा, क्योंकि हिंदी में सॉल्यूशन होना पॉसिबल नहीं होता है। इसके बाद है फिक्स एसेट्स एक लाख पंद्रह हज़ार, चालू संपत्तियां यानी कि करंट एसेट्स में कैश, स्टॉक, डेप्टर्स यानी देनदार, स्कंध, रोकड़ दिया गया है। चालू दायित्व यानी करंट लायबिलिटी पैंसठ हज़ार है। समता अंश पूंजी एक लाख रुपए की है। लाभ पिछहत्तर हज़ार रुपये है। एवरेज स्टॉक जो है वो बासठ हज़ार रुपये का दिया हुआ है, यानी कि एवरेज स्टॉक यानी औसत स्कंध यानी स्कंध का औसत। अब हमने इन तमाम डाटाज को, तमाम इंफॉर्मेशन को यहाँ पर उतार लिया है जो गिवन है। Sale, cost of sale, operating expenses, non operating expenses, fix assets, current assets में कैश, स्टॉक, डेटर्स लिखा हुआ है और करंट लायबिलिटीज में जो कि चालू दायित्व है सीधा पैंसठ हज़ार है। इसके टुकड़े नहीं हैं कि क्रेडिटर है, बिल्स पेबल, ऐसा कुछ नहीं है, सीधा पैंसठ हज़ार लिखा हुआ है। यहाँ आप देख सकते हैं, ये रहा चालू दायित्व सीधा पैंसठ हज़ार रुपये। समता पूंजी एक लाख रुपए की है, प्रॉफिट पिछहत्तर हज़ार का है, एवरेज स्टॉक बासठ हज़ार का है। सबसे पहले पूछा गया Stock Turn over यानी स्कंध आवर्त अनुपात, इसका फॉर्मूला क्या होता है? स्कंध आवर्त अनुपात का फार्मूला क्या है? Stock turnover equal to होता है cost of goods sold upon average stock. तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड है दो लाख पाँच हज़ार, एवरेज स्टॉक है बासठ हज़ार, तो दो लाख पाँच हज़ार को बासठ हज़ार से डिवाइड कर देंगे। कैसे? यहाँ देखिए, कॉस्ट ऑफ सेल यानी कॉस्ट ऑफ सेल या कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड एक ही बात होता है। विक्रय की लागत और बिके हुए माल की लागत, दोनों शब्दों का मतलब एक ही है, इसलिए कॉस्ट ऑफ सेल दो लाख पाँच हज़ार और एवरेज स्टॉक बासठ हज़ार। तो हम दो लाख पाँच हज़ार को बासठ हज़ार से डिवाइड करेंगे, three point three one ratio one, तो यही आंसर होगा। इसका मतलब हमारा जो जवाब है यहाँ पर इसका आंसर दिया है three point three one ratio one. अब हम दूसरा पता लगाएंगे कुल पूंजी पर आवर्त। इसका मतलब होता है टोटल Capital Turn over. तो टोटल Capital Turn over आखिर होता क्या है? टोटल Capital Turn over के लिए हमें पता लगाना होगा कि आखिर टोटल Capital Turn over है क्या। कुल पूंजी पर आवर्त, इसका फॉर्मूला देखिए, total capital turnover equal to होता है टोटल कैपिटल गुणा सौ बटे सेल। अगर हम ये फार्मूला पुट करेंगे तो इसका मतलब इसका आंसर परसेंटेज में प्राप्त होगा। अगर हम इसको उल्टा कर दें, यानी कि सेल को ऊपर कर दें, टोटल कैपिटल को हम नीचे कर दें, इंटू हंड्रेड कर दें, तो इसका आंसर टाइम्स में आएगा, यानी कितने गुना, पाँच गुना, छः गुना, सात गुना, ऐसे करके आएगा। तो total capital upon sale into hundred, अगर ये होगा तो परसेंट में, और सेल अपॉन टोटल एसेट्स होगा, हंड्रेड से मल्टीप्लाई नहीं होगा तो उसका आंसर होगा टाइम्स में। यहाँ पर आवर्त लिखा है, वैसे इसका जवाब टाइम्स में होना चाहिए, अगर परसेंटेज में होगा तो कुछ और होगा। सवाल पूछने का जो तरीका है ये गलत हो गया है यहाँ पर। तो यहाँ पर total capital employed equal to, पहले तो हमें कैपिटल चाहिए, इसका फॉर्मूला होता है total assets minus current liabilities. तो हमारे पास जो टोटल एसेट्स है उसमें आप देखेंगे तो टोटल एसेट्स में जो हमने इन्फॉर्मेशन लिखा था टोटल एसेट साइड का, वो ये था, फिक्स एसेट्स और करंट एसेट्स दो ही एसेट्स होता है एसेट साइड में। तो फिक्स एसेट्स तो यहाँ लिखा है, यानी कि चालू संपत्तियाँ और अस्थायी संपत्तियाँ। तो फिक्स एसेट्स स्थायी संपत्तियाँ हैं और ये चालू संपत्तियों में तीन पार्ट है। तो इन तीनों चारों का टोटल यानी एक दो तीन चार, अगर हम इन सब का टोटल करते हैं तो ये ग्यारह तीन चौदह सात इक्कीस दो तेईस चौबीस, यानी ये दो लाख चालीस हज़ार होता है। तो दो लाख चालीस हज़ार में से चालू दायित्व को हम घटा देंगे तो हमारे पास कैपिटल एम्प्लॉयड का पता चल जाएगा। तो यहाँ पर देखेंगे कैपिटल एम्प्लॉयड जानने के लिए ये टोटल एसेट्स हमने जोड़ा और पैंसठ हज़ार घटाया, तो हम टोटल एसेट्स को जोड़ लेंगे और करंट लाइबिलिटीज को घटाएंगे तो हमारी कैपिटल एम्प्लॉयड का पता चल जाएगा। सेल चार लाख पच्चीस हज़ार रुपये इन्फॉर्मेशन में दिया है सबसे ऊपर। टोटल Capital Turn over फार्मूले के मुताबिक अगर हमें टाइम्स में चाहिए तो चार लाख पच्चीस हज़ार यानी कि total sale upon capital employed, तो इसे भाग करेंगे टू पॉइंट फोर थ्री टाइम्स लगभग आएगा। अगर इसे परसेंटेज में चाहिए तो उल्टा करिए, यानी कैपिटल को ऊपर रखिए गुणा सौ बटे कैपिटल ओ सेल लिखिए नीचे, अगर हम ऐसे करेंगे तो इकतालीस पॉइंट अट्ठारह परसेंट आएगा। अब हम बात करेंगे, ये क्वेश्चन बुक में इसका जो आंसर है वो गलत लिखा हुआ है। क्यों गलत है, क्या मिस्टेक है इसमें, कौन सा अमाउंट कम या ज़्यादा है ये पता नहीं है, लेकिन इसका आंसर बुक में गलत है। इकतीस पॉइंट पच्चीस परसेंट लिखा है जो सर्वथा अनुचित है। अब यहाँ पर देखेंगे, इसका आंसर मिलाएंगे तो आप देखेंगे यहाँ इकतीस पॉइंट पच्चीस परसेंट है जो कि गलत है, जो कि सही जवाब ये बैठ रहा है। इसके बाद अगला देखेंगे, बाकी और सभी आंसर सही हैं। Fix assets turnover, fix asset turnover formula क्या होता है? Fix asset turnover equal to होता है cost of sale upon fix assets. तो कॉस्ट ऑफ सेल यानी विक्रय की लागत, तो विक्रय की लागत कॉस्ट ऑफ सेल ये रहा दो लाख पाँच हज़ार और फिक्स एसेट्स है एक लाख पंद्रह हज़ार। तो हम इसको डिवाइड कर देंगे इस तरह से, दो लाख पाँच हज़ार बटे एक लाख पंद्रह हज़ार। तो इसे काटेंगे तो one point seven eight upon one, अर्थात वन पॉइंट सेवन एट यानी एक दशमलव सात आठ अनुपात एक इसका जवाब होगा। इसके बाद लास्ट इसका कार्यशील पूंजी अनुपात यानी working capital ratio. Working capital ratio देखिए, कार्यशील पूंजी अनुपात वर्किंग कैपिटल रेशो फार्मूला है cost of sale upon working capital. तो कॉस्ट ऑफ सेल तो हमारे पास दे रखा है दो लाख पाँच हज़ार रुपये, जो कि अभी अभी हमने यहाँ लिखा हुआ है, ये कॉस्ट ऑफ सेल ही तो है यहाँ पे दो लाख पाँच हज़ार, लेकिन वर्किंग कैपिटल नहीं मालूम, तो वर्किंग कैपिटल हमें निकालना होगा। इसका फॉर्मूला होता है current assets minus current liabilities. तो करंट एसेट्स गिवन इंफॉर्मेशन के मुताबिक यदि आप देखेंगे तो सवाल में ही दिया हुआ है करंट एसेट्स में कैश, स्टॉक, डेप्टर्स और करंट लाइबिलिटीज़ को माइनस करना है तो पैंसठ हज़ार को घटाएंगे, यानी इन तीनों को जोड़िए करंट एसेट्स को और इसको घटाइए। अगर इनको तीनों को जोड़ेंगे तो ये तीनों एक लाख पच्चीस हज़ार होंगे और ये पैंसठ हज़ार घटा देंगे तो साठ हज़ार का यहाँ पर वर्किंग कैपिटल प्राप्त होगा। कुछ इस तरह से कैश, डेप्टर, स्टॉक जोड़ेंगे तो करंट एसेट्स आएगा, मैंने खुल के लिख दिया यहाँ पे। तो ये तीनों जोड़ेंगे तो एक लाख पच्चीस हज़ार करंट एसेट्स प्राप्त हुआ और करंट लाइबिलिटी पैंसठ हज़ार दिया हुआ है, तो एक लाख पच्चीस हज़ार में से पैंसठ हज़ार घटाएंगे तो साठ हज़ार प्राप्त होगा। Working capital ratio cost of goods sold यानी कि कॉस्ट ऑफ सेल दो लाख पाँच हज़ार अपॉन साठ हज़ार, तो ये आता है काट के तीन दशमलव चार दो और नीचे एक आएगा। तो इसे डिवाइड करने के बाद जब ये प्राप्त हुआ तो इसका मतलब इसका अनुपात हुआ three point four two ratio one, अर्थात इसको हम अगर टाइम्स में बनाएं तो ये हो जाएगा three point four two times. अगर अनुपात में लिखेंगे तो चार यहाँ पर लिखा हुआ है, जो अनुपात वाला अगर सिचुएशन आता है तो यहाँ वन जरूर लगाएंगे, तीन दशमलव चार दो अनुपात एक। यह हमारा आंसर यहाँ मैच कर लेते हैं। ये तीन दशमलव चार दो अनुपात एक है और one point seven eight ratio one आपका दूसरा वाला है जो कि स्थायी संपत्तियों का अनुपात था और वो ये रहा एक दशमलव सात आठ अनुपात एक। यानी इस प्रकार से हमने इसके चारों पॉइंट जो पूछे गए थे उनका हमने जवाब दे दिया है। इस प्रकार से हमारा रेशो के दो क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण, आठवां और नौवां पूर्ण हो गया, आठ और नौ। इसकी आप भरपूर प्रैक्टिस करेंगे, इंग्लिश में सवाल सॉल्व करेंगे बशर्ते इन सभी वर्ड की हिंदी की इंग्लिश आपको पता होनी ज़रूरी है। यदि आप इन सभी हिंदी में लिखे गए शब्दों को इंग्लिश में जान जाते हैं तो आपके लिए Ratio Analysis चुटकियों में सॉल्व हो जाएगा। इसलिए महत्वपूर्ण इस पार्ट का जो हिस्सा है वह है इसके फॉर्मूले। फॉर्मूले पे मोस्टली आपको ध्यान देना होगा जो कि बहुत आवश्यक है आपके लिए और इस चैप्टर के लिए भी है ताकि आपके इस दिमाग में आ जाए। यदि आपको ऐसी ही वीडियो आगे भी चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी सब्सक्राइब करवाइए और उनको यह वीडियो अवश्य शेयर कीजिए ताकि वह भी इस वीडियो से अत्यधिक प्रेरित हों और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और कॉमर्स से रिलेटेड तमाम वीडियोज समय-समय पर आपको मिलती रहेंगी। फिर लेते हैं विराम और लेकर आएंगे एक नई वीडियो जो होगी खास सिर्फ आपके लिए। धन्यवाद।